सो हे गाइस गूड इवनिंग कैसे आप सभी लोग उम्मीद है सारे लोग बहुत ही अच्छे होंगे आज की इस वीडियो में स्पेसिल में बात करने वाला हूँ जो लोग भी दुबई में हैं या फिर अपनी कंट्री में हैं और वो जानना चाहते हैं दिसंबर मंद में जॉब की मार्केट जॉब की कंटिसंस अभी युवई में क्या चल रही है इसके बारे में अगर मान लीजे आपको जॉब मिल गई तो अच्छी बात है लेकिन अगर आपको जॉब नहीं मिली है तो जरुरत है आपको उस फिल्ड में महिनत करने की जहां पर आपको जॉब मिलने की अपॉर्चनिटी जो है वो जादा हो क्योंकि उससे क्या होता है कि अगर आप किसी फिल्ड में आप मेहनत कर रहे हो लेकिन वहाँ पर अगर उसका स्कोप नहीं है तो वो चीज जीरो हो जाती है लेकिन जिस फिल्ड में अभी स्कोप है जिस फिल्ड की जरुरत है अभी जहां पर जॉब की मार्केट अभी ठीक है अगर उस फिल्ड में आप जाते हो तो उमीद है कि आपको जोब मिलने की ज्यादा संभा होना है देखें मैं कोई एजेड नहीं हूँ और नहीं मैं आपको कुछ ये बताऊंगा कि हाथ पकड़ के लेके जाऊंगा कि भाया यहाँ पर जॉब कर लो ऐसा कुछ नहीं है करना सारा कुछ आपको यह होता है बस यह है कि यहाँ पर कम से कम 6 साल से मैं यहाँ पर काम कर रहा हूँ जिसकी वज़े से जो भी experience है वो मैं अपने भाईयों के साथ share करता है रहता हूँ ताकि यार आप लोगों को ना सही information मिल सके कोई भी आपको use ना कर सके बस यह मेरा छोटा सा प्रयास है तो अगर आपको वीडियो पसंद आता है information अच्छी लगती है तो वीडियो को like करें चैनल को subscribe जरू करें और bell icon को on जरू करें ताकि कोई भी अगर में वीडियो डालू तो उसका notification आपको मिल सके है तो सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ job market की देखिए job का market सेम लगभग होता है कुछ ऐसा time आता है जैसे की weekend में जो है वो थोड़ा सा कम हो जाता है sales का बागी के बाद मैं नहीं कर रहा हूँ और यह जो sales है ना यह हर field में हर जगह पे है यह अगर आपको sales आती है आपने हलका फुलका graduation या फिर आपने इंट्रे वगएरा किया हुआ है और आपको ठीक ठाक English वगएरा आती है तो आपको sales का मियाँ पे मिल जाता है लेकिन इसकी जो market है हर जगह पे हर समय होती है यहां नहीं तो वहां वहां नहीं तो वहां तो आप कोशिश यह करिए कि ज़्यादा से ज़्यादा जब आप job search करें तो retail में search करें क्योंकि वो छोटा shop हो या बड़ा shop हो वहां पे बंदों की जुरत ही होती है ठीक है तो मैंने कई बार भ भी वहां पे vacances आती रहती है कोई छोड़ता रहता है कोई अपने घर जाता रहता है तो वहां कभी यह scenario बन जाता है कि आपको वहां पर भी job मिलने के आसार होते हैं ठीक है उसके बाद में अगर हम बात करें जैसे कि receptionist हो गए या cashier हो गए और कुछ receptionist female लोग भी मांगते ह आप female होनी चाहिए और कुछ कैसे भी female मांगते हैं तो वो आप अपनी हिसाफ देख लिए कि आपको आप कौन सी category में है और आपको कौन सी job सर्च करने ही वो depend आपके आपके उपर करेगा ठीक है अभी जो सबसे important और सबसे बड़ी opportunity है वो है FIFA World Cup की आप सभी को पता है कि FIFA World Cup बहुत जल्द आने वाला है तो इससे क्या होता है कि वहां का जो tourism sector है उसमें काफे यदा उच्छाल आता है हर चीज में टूरिस्त बहुत जादा आते हैं टूरिस्त खसासाथ आप लोगों की opportunity ये बन जाती है कि hotels plus restaurant अगर आप restaurant या hotels में आप try करते हो तो obviously आपको वहां पे opportunity ज्यादा होगी ठीक है तो आपको बार-बार बटकने से अच्छा है कि आप retail में try करो sales में try करो और FIFA word cup जैसे कि आप सभी को आ रहा है तो उससे related अब ये तो आप भी सो सकते हो ना कि जब tourism आएगा तो आप किस की sector में आप job search कर सकते हो जहां पे आपको job मिलेगी ठीक है व उस हिसाब से अगर अभी है आप जाने वाले हो तो जाओ ऐसी कोई दिक्कत ने लेकिन हाँ अपने ट्रस्ट पर जाना किसी के बरुसें बचाना क्योंकि भाईया सब की अपनी जॉब होती है और बहुत कमी लोग ऐसे होते हैं जो आपको दुबई के अंदर अपना time दे दे ठीक है ताब अपने माध्यन जाओ और अपने माध्यन से आप काम करो ताकि आपको अच्छी जोब मिल सकेए तो होब आपको information अच्छी लगी होगी वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद तो लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करो मिलता है अगली वीडियो मे मैं तब तक बाता है को सुमाज जाहिन वन्ने मातरम